जानी मेरी जाने मन, बचपन का प्यार मेरा बोल नहीं जाना रे। तेरह सितंबर को tecno india में अपना एक स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है जिसका नाम है tecno spark 8। बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये एंट्री लेवल का स्मार्टफोन होगा और बेसिकली ये उन यूजर्स को टारगेट में रख टारगेट में रख के लॉन्च किया जाएगा जो कीपैड से स्विच करना चाहते हैं एंड्रॉयड स्मार्टफोन में। लेकिन मुझे लगता है कि tecno का सपना हमेशा जियो पूरा तोड़ देगा, क्योंकि 10 तारीख को जियो का फ़ोन जियो फ़ोन नेक्स्ट आ रहा है और कहा यह भी जा रहा है कि उसकी जो Price रेंज होगी वो करीब पाँच, तीन से पाँच हज़ार के बीच में होगी। तो अगर पाँच हज़ार की कीमत में अगर tecno आ जाता है तो बेसिकली मेरे हिसाब से ये सक्सेसफुल डील हो सकती है। अदरवाइज़ तो बस एक ही ऑप्शन है, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। <laughs> अगर बात करें tecno spark 8 के बारे में, हालांकि इसके बारे में ज़्यादातर कोई बात नहीं करता क्योंकि ये लोग थोड़े से ना फिसड्डी हैं। रीज़न बता दूं क्यों? रीज़न ये कि ये जो अपने फ़ोन में जो चिपसेट और डिस्प्ले, इन दोनों के इम्प्रूवमेंट नहीं करते। बाकी चीज़ों पे तो ज़्यादातर बात ही नहीं आती क्योंकि इनका कैमरा कैसा है और इनकी इमेज क्वालिटी कैसी है, सेल्फी कैमरा कैसा है, बैटरी का बैकअप कैसा है, बैटरी का मतलब एवरीथिंग चीज़ें जो होती है उन पर बात तब करें ना जब इन ये बेसिक से मॉड्यूल को इम्प्रूवमेंट करें, जैसा कि इनका प्रोसेसर और इनकी डिस्प्ले। हालांकि जो इन्होंने tecno spark 8 के बारे में बताया है, इसके कुछ फीचर्स और रेंडर्स प्लस स्पेसिफिकेशंस भी निकल के बाहर आ चुके हैं। और उन स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से अगर मैं बात करूं, जहां तक मेरा अनुमान है, जो इसके Price सेगमेंट होगी वो करीब आठ या नौ हज़ार के आसपास हो सकती है। डेफिनेटली आप जब मैं इसके आपको स्पेसिफिकेशंस बताऊंगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि इस Price रेंज के साथ तो हो, होगा या नहीं होगा। बाद में कंसीडर करेंगे क्या इस, इस फ़ोन को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अभी तो हम देख रहे हैं ना, वॉच कर रहे हैं जियो फ़ोन नेक्स्ट के बारे में, क्योंकि उनकी एक स्कीम भी आई है कि अगर पाँच सौ रुपये देंगे, मतलब इनका जो मैक्स फ़ोन जाएगा जियो फ़ोन नेक्स्ट का वो नौ हज़ार तक जाएगा। तो उनकी एक स्कीम स्कीम भी आएगी पाँच सौ रुपये महीने के साथ साथ। तो वो दस तारीख के बाद डिसाइड होगा कि क्या पॉसिबल है और क्या उनकी पॉसिबिलिटीज़ है। लेकिन रिसेंटली एक न्यूज़ ये भी निकल के आई है कि जो जियो फ़ोन लॉन्च तो हो जाएगा, लेकिन आपको एक्चुअल में हाथ में तब मिलेगा वो भी मंथ एंड में। बात करेंगे किसी अदर टॉपिक्स इसके बारे में, लेकिन अगर tecno spark 8 के बारे में अगर बात करूँ, जो इसके फीचर्स निकल आए, तो सबसे पहले इनमें 6.7 इंच की एक एच डी प्लस की एल सी डी डिस्प्ले मिलेगी जो संभवती है। इसके बाद इसमें जो प्रोसेसर यूज़ किया जाएगा वो है मीडियाटेक हीलियो पी ट्वेंटी टू होगा। सेल्फी के लिए इसमें एक 8 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर दिया है। बाकी रियर के लिए 13 के साथ प्लस एक Q B J dual camera setup है। बात करें इसके अगर ओ एस की, तो ये एंड्रॉयड गो एडिशन पर बेस्ड होगा, जिसमें high O S six seven seven run करेगा कस्टम स्किन्स के साथ, जिसमें आपको फीचर्स थोड़े बहुत देखने को मिलेंगे, जैसे डार्क मोड है या फिर नोटिफिकेशन पैनल है या फिर ऐसे छोटे छोटे से। एंड्रॉयड गो इसलिए इसमें यूज़ किया जा रहा है ताकि आपको थोड़ा ना एक्सपीरियंस जो मिले लाइक फ्री वाला वो मिल सकते हैं। लेकिन डिपेंड करता है इनकी हाई ओएस वाली कस्टम स्किन के ऊपर कि कितना ये मतलब यूज़फुल हो सकी current day to day life में, ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन जो इसके बैटरी कंपार्टमेंट की बात करें, जो उसमें बैटरी का जो संभव फीचर्स बताया गया, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी होगी जिसमें टेन वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। इतने Specification तगड़े वाले देख के इसकी Price का अगर अंदाज़ा लगाया जाए तो मैं तो पाँच हज़ार या छः हज़ार से ऊपर भी ना जाऊँ, लेकिन फिर भी कंपनी है, कम से कम आठ या हज़ार, नौ हज़ार हो सकता है दस हज़ार ऊपर के भी चला जाए। लेकिन जहाँ तक मेरा अनुमान है ये अंडर टेन के Price में होगा और कितनी स्पेसिफिके-, स्पेसिफाइड Price होगी ये तो लॉन्च इवेंट के बाद पता चलेगा। फिलहाल tecno spark 8 13 सितंबर को इंडिया में दस्तक दे रहे हैं। सोचा आपके इसके बारे में आपसे बात करूं क्योंकि थोड़े थोड़े चीज़ें डिज़ाइन वगैरह देख के थोड़ा सा ना फ़ोन इंटरेस्टिंग सा मुझे फील हो रहा है। लेकिन अब देखते हैं ये जियो फ़ोन नेक्स्ट को बीट करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि होपफुली शायद ये भी अंदाज़ा है, शायद हो सकता है जियो फ़ोन नेक्स्ट जो आ रहा है उसके बाद ये अपनी Price को अनाउंस करना चाहते हों, इसीलिए शायद इन्होंने अपनी डेट तेरह तारीख लगी। हालांकि इसमें फीचर्स तो सारे निकल के आ गए हैं, तो इनको मेरे हिसाब से <laughs> लॉन्च भी कर देना चाहिए था, लेकिन पता नहीं किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे। मेरे हिसाब से तो फ़ोन एक एवरेज लगा, डिपेंड करता है वो Price सेगमेंट में। अगर ये, अ, छः सात हज़ार के Price ब्रैकेट में आता है, क्योंकि इसमें स्टोरेज टाइप और स्टोरेज ऑप्शन में नहीं दिया गया, ये फोर सिक्सटी फोर में आएगा या फिर ये टू थर्टी टू में आएगा। देखो मैं बता ही रहा था ना इसके स्टोरेज के बारे में। एक वेबसाइट में ना इनका एक स्टोरेज टाइप और प्लस रैम फीचर्स टिप्ड हुए हैं, जिसमें एक दिख रहा है कि क्लियर मेंशन है कि इसमें दो G B RAM and sixty four G B internal storage के साथ मार्केट पे लॉन्च होगा। दो जी बी रैम मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन में दो जी बी रैम कौन देता है? स्मार्टफोन कंपनी पगला गई है क्या? अपने आप को एप्पल समझ रखी है कि हम दो जी बी रैम में जग दुनिया हिला देंगे। पता नहीं, डिपेंड करता है Price के ऊपर। लेकिन जो उन्होंने प्रोसेसर पी ट्वेंटी टू यूज़ किया है वो भी एक बहुत पुराना प्रोसेसर है, तो क्या कॉम्बिनेशन मैच खाएगा सिक्सटी फोर जी बी के साथ दो जी बी रैम? मेरे हिसाब से तो नहीं। देखते हैं Price क्या होती है इसकी, तेरह सितंबर का वेट करते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरा हिसाब से अगर ये फोर सिक्सटी फोर में आएगा तो इसका जो Price ब्रैकेट है वो नौ हज़ार के आसपास मार्क कर जाएगा। अगर ये नौ हज़ार के आसपास Price मार्क कर जाएगा तो मेरे हिसाब से फ़ोन मार्केट में एक्सेप्टेबल नहीं होगा। होपफुली मेरा आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा, मतलब मेरा जो पॉइंट्स था आपको समझ में आ गया होगा। पसंद आया वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मेरा नाम है vikas, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and always keep smiling. जय हिंद।